तो मैं अपने computer screen पे हूँ, यहां से मैं Adobe After Effects open कर लेता हूँ अब यहां से दोस्तों हम यहां पर new project क्लिक करेंगे यहां से जो है मैं double click करके अपना कोई भी green screen footage जो है वो मैं ले लेता हूँ तो दोस्तों यहां से जो है मैं अपना green screen video उसको import कर लेता हूँ अब इसको यहां से हम drag करके यहां drop कर देंगे तो यह हमारा new composition जो है वो ready हो गया है अब यहां से जो हमारा extra part है उसको हमको remove करना है तो पहले मैं अपना जो वीडियो है उसको देख लेता हूँ कहां से हमको रखना है अब दोस्तों यहां से control shift डी जो है प्रेस करेंगे और trim कर लेंगे नीचे वाला part को हम delete मार देंगे यहां से आगे तक जहां तक हमको रखना है तो यहां तक हमको जो है रखना है इसके बाद है में हम जो है अपने keyboard पे end प्रेस करेंगे तो यहां तक हमारा टाइम लाइन जो है यहां तक आ जाएगा इसके बाद पर हम इस वीडियो वायले लेयर को सिलेक्ट करने काद में control shift D प्रेस करके trim कर लेंगे और extra part को हम कर देंगे delete अब दोस्तों यहां आपर हम right click करेंगे और trim to camp area तो हमारा यह इतना वीडियो फूटेज आ गया है अब यहां से हमको chroma की करना है तो हम जाएंगे effect पे और यहां पर सबसे पहले हम सिलेक करेंगे अपने वीडियो फूटेज को यहां से जाएंगे हम effect effect में आपको king का option मिलेगा और यहां पर आपको key light 1.2 इसको क्लिक कर लेना है यहां से जो है आपको इस वाले pen के option जो नजर आ रहा है इसको अपने mouse पे क्लिक करना है और अब जिस भी color को remove करना चाते हैं वहां लेके अपने mouse पे क्लिक कर देना है इसके बाद में दोस्तो green gain का option है तो इसको आप जो ही increase कर सकते हैं अपने हिसाब से और नीचे वाला है screen balance इसको आप minus कीजिए तो फिलाल जो है हमारा composition है यह composition setting में जाएंगे तो background जो है हमने green से लिक रखाया है इसलिए इस तरह से आ रहा है आप यहां से कोई भी color जो है आप select कर सकते हैं या फिर आप background में कोई भी image वगएरा जो है वो देज सकते हैं तो यह आपको स्रिप दिखाने के लिए है चलिए मैं कोई सब background जो है वो import कर लेता हूं और इस वाले वीडियो को हम सबसे नीचे drag करके drop कर देंगे तो यह हमारा background हो गया अब यहां से हमें सही जो है chroma की करना है तो उपर वाले layer को लेंगे यहां से select करने के बाद में यहां से effect में जाएंगे यहां हमको जो भी adjustment करना है तो screen gain पे और screen balance पे इस पे जो है हम जो अपने हिसाब से जो भी best है उसको कर लेंगे तो यह हमारा हो गया इसके बाद में हम जाएंगे screen mat पे और यहां पर जो है clip back इसको आप increase कर सकते हैं अपने हिसाब से label देख लीजे और white जो है इसको भी इसको जो है आपको decrease करना है कम करना है तो यह सारे settings है आप अपने मुताबिक जो है best अपना जो भी आपको best लगे जितना आप इसमें जो देख लिए उस हिसाब से कीजिए इसके बाद में जो है आपको foreground color correction का option आएगा तो यहां पर आप check box पे mark कर दीजिए यहां से saturation आपको 100 ही रखना है आप चाहे तो इसको increase कर सकते हैं saturation है और यहां से contrast है brightness है तो यह सारे option है आप इसका अगर यूज़ करना चाहते हैं तो इसको भी यूज़ कर सकते हैं अब दोस्तों यह वाला जो extra part रहे गया है इसको हमको cut करना है तो हम यहां से simple pen के tool लेंगे और यहां से हम pen से mask कर लेंगे ताकि हमारा जो extra footage है वो group हो जाए यहां से आप इसको adjust कर सकते हैं इसके इलावा दोस्तों आपको inside mask outside mask यह सारे option आएगे तो यहां जो है आप अपने हिसाब से जो भी थोड़ा बहुत है जिस्ट आपको अगर लगता है तो आप इसको try कर सकते हैं मगर basic जो green screen remove का जो process है उसमें मैं यही करता हूँ जो main होता है वही green screen gain balance है screen balance है तो यही सारा option जो है ज्यादा matter करता है तो आप अपने हिसाब से जो है key light के मदद से अपने green screen का जो है remove या फिर कोई भी screen जो है blue screen हो green screen हो जो भी color है उसको आप remove कर सकते हैं यही जो है झाल कोई जो है झाल कोई बहुत झाल कोई जो जो है कर तो दो जो है